मेरा किसान भाई जब खेतों में फसलों पर पंप से स्प्रे करता है और पंप का प्रेशर अचानक बहुत ही कम हो जाता है, तब किसान परेशान हो जाता है। ऐसे टाइम क्या करना है उसे कुछ सोचता नहीं है। तो मेरा ये वीडियो उन्हीं किसानों के लिए जो मेहनत करके स्वाभिमान के साथ जीते। मेरे किसान भाइयों नमस्ते, मैं दत्ता टेमकर आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूँ, जिसका नाम है om sai auto garage. मेरे किसान भाइयों, जब आपके spray pump का प्रेशर बहुत ही कम हो जाए तो बिल्कुल घबराना नहीं है। आपके पास एक स्क्रू ड्राइवर होना ज़रूरी है। पहले आपको पंप की मोटर खोल लेनी है, उसके बाद ये ट्रिपर स्विच भी खोलना है ताकि मोटर ओपन करने में परेशानी नहीं होगी। उसके बाद ये सात स्क्रू वाली प्लेट ओपन करनी है। दोस्तों, अगर आपकी डबल मोटर है तो उसके वीडियो की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है। और दोस्तों, इससे पहले मैंने इसी बॅटरी स्प्रे पंप के हर एक प्रॉब्लम पर वीडियो बनाया है और two stroke four stroke spray pump के भी हर प्रॉब्लम पर वीडियो बनाए हैं, वो मेरे चैनल पर देखने को मिल जाएंगे। तो दोस्तों, ये प्लेट मैंने ओपन कर लिए, ये देख सकते हो आप कितना कचरा अटका हुआ है इसमें। इस स्प्रिंग के नीचे का जो वाल है वो भी थोड़ा टेढ़ा और ओपन दिख रहा है। दोस्तों, इस वाल और इस कैप के बीच में ये छोटा पत्थर था और इस कैप में भी कुछ नजर आ रहा है, देखते हैं क्या है। बहुत सारा कचरा इसमें जमा हुआ है। दोस्तों, इस पत्थर और कचरे की वजह से ये वाल ओपन रहता था। ये वाल ओपन नहीं रहने चाहिए, ये ओपन रहता था, उसकी वजह से ये प्रेशर नहीं दे रहा था। दूसरा आउटलेट वाल चेक करते, इसमें थोड़ा कचरा है, इसके अंदर तो बहुत ही कचरा निकल रहा है। मुझे लगता है इसके अंदर फिल्टर नहीं होगा। चलो देखते हैं।
दोस्तों, इसके अंदर यहाँ पर एक फिल्टर जाली आती है, वो इसमें नहीं है। अगर होती तो यह हाल नहीं होता। दूसरे साइड से भी प्लेट ओपन कर लेते हैं। इसके वाल में भी एक पत्थर है। तो दोस्तों, हमें ये वॉल कैप, स्प्रिंग प्लेट और मोटर पानी से क्लीन करने है। अब हम इसकी फिटिंग करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर जो स्लॉट है उसमें ये स्प्रिंग लगाने है। स्प्रिंग के ऊपर वॉल लगाना है और वॉल के ऊपर ये वाली कैप लगानी है। वही दूसरी साइड से ये वाली कैप लगानी है, उसके ऊपर से ये वॉल और स्प्रिंग लगाने है। ये हमारा इनलेट और ये आउटलेट है। मेरे हाथ में ये दो प्लेट है जिसमें एरो का डायरेक्शन दिया है। तो ये प्लेट हमें यहाँ पर लगानी है, उसके इस स्लॉट में ये स्प्रिंग लगानी है। इस तरह से स्प्रिंग इसमें लगा के ये प्लेट लगाने है। और उसके स्क्रू टाइट करने। दूसरी साइड से इस स्लॉट में भी एक स्प्रिंग लगाने है। स्प्रिंग के ऊपर से वॉल और वॉल के ऊपर से ये वाली कैप लगानी है। उसके बाजू में ये वाली कैप लगानी है। उस कैप में ये वॉल लगाना है। वॉल के ऊपर ये स्प्रिंग लगाने है। इसमें ये प्लेट लगाने है। प्लेट के इस स्लॉट में स्प्रिंग लगाने और प्लेट लगाने, स्क्रू टाइट करने।
उसके बाद ट्रिपर स्विच लगाना है। उसके दोनों स्क्रू टाइट करने हैं। दोस्तों, मोटर रिपेयर हो चुके हैं। मैं इसे पंप में फिटिंग करके आपको प्रेशर चेक करके दिखाता हूँ। दोस्तों, पंप में हाई प्रेशर आ चुका है। तो किसान भाइयों, इस तरह से आप पंप का प्रेशर ठीक कर सकते हो। किसान भाइयों, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना और साथ ही चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। धन्यवाद।